स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का digitalmohit के चैनल में। साथियों, आज मैं बनाने वाला हूं प्रोग्राम। आपने देखा कि इससे पहले हम लोगों ने प्रोग्राम बनाया था कि वन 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 पाँच बार प्रिंट हो रहा था, उसके बाद टू टू पाँच बार प्रिंट हुआ। जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे किस टाइप वाला हमने प्रोग्राम बनाया था, लेकिन आज हमें इस टाइप का प्रोग्राम बनाना है। तो देखिए आज जो स्क्रीन पर प्रोग्राम दिख रहा है यानी one two three four five, फिर one two three four five, यही पांच बार प्रिंट कराना है। तो इसको कैसे हम लोग, इसकी कोडिंग कैसे करेंगे, इसका प्रोग्राम कैसे बनेगा, तो चलिए इसके लिए हम लोग अपना सॉफ्टवेयर वही turbo C plus plus open करते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर हमारा जो टर्बो है ये ओपन हो चुका है। तो चलिए इसके लिए हमें क्या प्रोग्राम लिखना पड़ेगा। सबसे पहले आपको न्यू फाइल ओपन कर लेनी है। यहाँ पर हमारी जो है ये न्यू फाइल ओपन हो चुकी है। तो आप सभी को पता होगा कि सबसे पहले हम लोग लिखते हैं hash tag include S T D I O S T D I O dot H, इसको हटा देते हैं, एक्स्ट्रा लग गया। फिर उसके बाद से यहाँ पर लिखते हैं hash tag include conio dot H, conio dot H. दोस्तों आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इससे पहले मैंने कई वीडियोस बनाए हैं, आपको वहां पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं। अभी Pattern का मैंने केवल दो वीडियो बनाया है, ये तीसरा वीडियो है Pattern वाला। मैं लगभग एक हज़ार Pattern पर वीडियो बनाऊंगा। आप लोगों को मैं बेसिक से एडवांस लेवल तक पूरा सी की कोडिंग सिखाने की पूरी तरीके से कोशिश करूंगा। आप लोग ये मत सोचिए कि मैं सरल सरल कोडिंग आप लोगों को सिखा रहा हूं। दोस्तों हो सकता है किसी को कुछ भी ना आता हो कोडिंग में, इसलिए मैं शुरू से एकदम एडवांस लेवल पर आपको ले जाऊंगा। तो चलिए इसके लिए हम यहाँ पर लिखते हैं इंट मेन। इंट मेन दोस्तों हमारा फंक्शन होता है। यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर सेमी कॉलन नहीं लगाना है, सेमी कॉलन लगाते ही हमारा प्रोग्राम वहाँ पर क्लोज हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर ओपन रखना है ताकि इसके अंदर जो भी हम कोड लिखें वो रन हो पाए। इंट लिखते हैं, हमें वेरिएबल का जो टाइप होता है इंटीजर टाइप की अगर वैल्यू हो गई तो ये जो इंट लिखते हैं ये एक डेटा टाइप होता है। इन सभी के बारे में मैं पहले पिछले वीडियोस बना चुका हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ तक पहुँचने के बाद आप सारी चीज़ों को समझ चुके होंगे। अब डायरेक्ट आते हैं, कोड लिखते हैं। हमें दो वेरिएबल मानना है, एक हम मान लेते हैं आई कामा जे, ये हमारे हो गए दो वेरिएबल। उसके बाद से आपको लिख देना C L R S C R, C L R S C R, C L R S C R आपको लिखना है। ये इसलिए लिखा जाता है ताकि हमारी कंसोल स्क्रीन पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। ये सारी बातें हम पिछले वीडियोस में बता चुके हैं। अब आते हैं, हमें लिखना है, लूप लगाना है, फॉर लूप। फॉर लूप के अंदर हमें वही कोडिंग लिखनी है पुरानी वाली, आई बराबर वन लिखना है।
सेमी कॉलन फिर आई स्मॉलर देन फिर इक्वल टू हो जाएगा फाइव के बराबर, फिर सेमी कॉलन फिर आई फिर इंक्रीमेंट ऑपरेटर फिर इसके अंदर भी हम एक लगाएंगे फॉर लूप। फॉर लूप लगाएंगे। अब दूसरे वेरिएबल का यूज़ करेंगे, जे बराबर वन लिखेंगे, सेमी कॉलन फिर J smaller than equal to five, smaller than equal to five, फिर सेमी कॉलन फिर जे और इंक्रीमेंट ऑपरेटर। यहाँ पर भी आप देखिएगा क्योंकि ये लूप है तो इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये लूप है इस वजह से हम यहाँ पर भी सेमी कॉलन क्लोज नहीं करेंगे। अब इसके अंदर फिर से हमें क्या लिखना है, यहाँ पर एक ब्रैकेट ज़्यादा लग गया है, इसको हटाते हैं। अब यहाँ पर लिखते हैं सेमी कॉलन लगा दिया। अब इसके अंदर हमें जो भी चीज़ प्रिंट करानी है उसको लिखेंगे। तो प्रिंट कराने के लिए प्रिंटफ का यूज़ करते हैं, आप सभी को पता होगा। फिर इन्वर्टेड कामा, फिर लगाएंगे परसेंटाइल डी। अगर इंटीजर टाइप की वैल्यू को प्रिंट कराना होता है तो परसेंटाइल डी लिखते हैं, आप सभी को पता होगा। फिर कामा लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, पहले हमने आई की वैल्यू प्रिंट कराई थी इससे पहले वाले प्रोग्राम में, इसलिए जो आई था ये पाँच बार प्रिंट हुआ था, वन। फिर उसके बाद से आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हुई, बढ़ा, फिर दो बार पाँच प्रिंट हुआ, उसी तरीके से तीन पाँच बार प्रिंट हुआ, चार पाँच बार प्रिंट हुआ और पाँच पाँच बार प्रिंट हुआ। लेकिन अब हमको यहाँ पर जे की वैल्यू बढ़ानी, यानी पहले एक प्रिंट हो, फिर दो प्रिंट हो, फिर तीन, फिर चार, पाँच, एक ही रो में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें जे लिखना है। जे लिखने के बाद यहाँ पर प्रिंटफ फंक्शन हमें क्लोज करना है, तो हम इसके लिए सेमी कॉलन लगा देते हैं। अब इसके अंदर इसको क्लोज कर देते हैं। उसके बाद से आप देख पा रहे होंगे जो हमने जे वाला लूप लगाया था उसको तो हमने ओपन भी किया सेमी कॉलन से, सेमी कॉलन नहीं करली ब्रेसेस से, फिर करली ब्रेसेस से बंद भी कर दिया। फिर ऊपर वाला जो आई वाला लूप है इसके लिए हम क्या लिखेंगे, इसके लिए हमें प्रिंट कराना पड़ेगा प्रिंटफ और यहाँ पर बैकवर्ड स्लैश एन लिखेंगे ताकि लाइन ब्रेक होती रहे। पाँच तक लिखने के बाद लाइन ब्रेक होती रहे, इसलिए हम ये लिख देते हैं। यहाँ पर सेमी कॉलन, फिर यहाँ पर इसको भी क्लोज कर देंगे। उसके बाद से आपको लिखना पड़ेगा get C H. Get C H इसलिए लिखते हैं ताकि कंसोल स्क्रीन पर हमारा प्रोग्राम क्या रुक सके। अब यहाँ पर लगा देते हैं करली ब्रेसेस। तो दोस्तों आपका प्रोग्राम रेडी है पूरी तरीके से। अब हमारा प्रोग्राम कैसे प्रिंट होगा, one two three four five, फिर नीचे one two three four five, ऐसा काम ये पाँच बार करेगा, ठीक है, पाँच बार। अब ये कंट्रोल एफ नाइन करते हैं प्रोग्राम को रन कराने के लिए। आप देख पा रहे होंगे बिना किसी एरर के हमारा प्रोग्राम रन हो चुका है और हमारा आउटपुट एकदम सही आ रहा है, जो हमने शुरुआत में देखा था कि ये हमको प्रिंट कराना है। आप देख पा रहे होंगे one two three four five, one two three four five, ये पाँच बार प्रिंट हुआ है। चलिए एक बार और ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पर जे की वैल्यू बढ़ा देते हैं, यानी कि हमें पाँच तक नहीं, अगर हमें आठ तक प्रिंट कराना है तो जे यहाँ पर आठ लिख देना है आपको। आठ लिखने के बाद कंट्रोल एफ नाइन करेंगे तो ये देख पा रहे होंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पर आठ तक प्रिंट हो रहा है। दोस्तों अगर आप यहाँ पर कितना करना चाहते हैं, आप नौ करना चाहते हैं तो नौ लिख दीजिए। देखिए नौ तक प्रिंट होगा, आप देख पा रहे होंगे नौ तक प्रिंट हो गया, एक से नौ तक प्रिंट हो गया। अगर आप रो की संख्या कम करना चाहते हैं तो रो की संख्या कम करने के लिए आई की वैल्यू कम करनी पड़ेगी। मान लीजिए यहाँ पर तीन रो कर देते हैं, तीन रो करने के बाद कंट्रोल एफ नाइन करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे रो की संख्या केवल तीन है।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से आप लोग सीखते रहिए, पढ़ते रहिए और हमारे वीडियोस को लाइक और कमेंट करते रहिए और अपने दोस्तों को शेयर भी वीडियो को कर दिया करिए ताकि वो लोग भी सी की कोडिंग अगर सीखना चाहते हैं तो भी आसानी से सीख पाएँ। हम यहाँ पर एकदम प्रैक्टिकल तरीके से बताते हैं। अगर आपको वाइट बोर्ड पर समझना है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो हम आपको वो वाइट बोर्ड पर भी समझा सकते हैं इस कोडिंग को। अगर आपको किसी भी प्रकार प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम की आईडी मिल जाएगी, वहाँ से हमें फॉलो करके आप मैसेज कर दीजिएगा, आपका आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। दोस्तों आप सभी का लास्ट तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।